Hello everyone, Reshma's tasty food में आप सबका स्वागत है और आज हम बनाने वाले हैं Dessicated Coconut की InstantBurfi. 10 से 12 मिनट में ये बर्फ़ी बनके रेडी हो जाती है। आप इसका प्रीमिक्स भी बनाकर रख सकते हो। जब चाहे तब आपको सिर्फ पानी उबालना है और इस प्रीमिक्स को डालकर बर्फ़ी को सेट होने के लिए रख देना है। जब तक रूम टेम्परेचर पर ना आए तब तक आपको इस बर्फ़ी को बाहर रखना है। रूम टेम्परेचर पर आने तक आप इसे फ्रिज में रख सकते हो और उसके बाद आप इसके पीसेस कट कीजिएगा। सेम इस मेथड से आप रेगुलर कोकोनट से भी बना सकते हो, जो कि सूखे हुए कोकोनट होते हैं उससे भी बना सकते हो। आज मैंने इस मेथड से जो CoconutBurfi बनाई है वो मैंने मैंगो फ्लेवर में बनाई है। आपको जिस फ्लेवर की पसंद हो उस फ्लेवर की आप बनाइए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी आज की रेसिपी। जिस टिन में आप इसे सेट होने के लिए रखने वाले हैं उस टिन को आप घी से, बटर से या फिर ऑयल से ग्रीस करके लीजिए। आप प्लेट में भी कर सकते हो। आज के रेसिपी में मैंने जो भी कप यूज़ किए हैं वो 250 ml के कप का सेट है। तो ये 250 ml का कप मैंने 1.5 कप इतना Dessicated Coconut लिया है और इसे हम 2 से 3 मिनट तक पैन में भूनेंगे। आप कटोरी से भी मेजर करके ले सकते हो। तो यहाँ पर 1.5 कप इतना Dessicated Coconut है। Dessicated Coconut को हम भून कर बाजू में रख देंगे और उसी पैन में लेंगे घी। 2 टेबलस्पून इतना एक घी है, उसमें हम डालेंगे हाफ कप इतना दूध। तो 125 ml का कप है जो मेजर करके यहाँ पर मैंने दूध लिया है। इस कोकोनट की बर्फ़ी को अच्छा फ्लेवर लाने के लिए इसमें हम डालेंगे इलायची। तो यहाँ पर मैंने इलायची की पाउडर डाली है 1 8 tsp इतनी। और ये है मैंगो इमल्शन। आपको जिस फ्लेवर में बनाना हो वो कलर, इंसेंस या फिर इमल्शन आप डाल सकते हो। तो इमल्शन को मैंने दूध में अच्छे से मिक्स कर दिया है और अब मैं इसमें डाल रही हूँ चीनी। तो ये चीनी है हाफ कप इतनी। ये सारे ingredients मैंने ग्राम्स में भी दिए हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। तो यहाँ पर मैंने हाफ कप इतनी Milk Powder भी ले ली है और यहाँ पर हमने Milk Powder डालने के बाद Dessicated Coconut भी डाल दिया है। अब इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि Milk Powder की गुठलियाँ ना बने। अब आपको सिर्फ 10 से 12 मिनट इसे इसी तरह से भूनना है और उसके बाद में आपको थोड़ा सा ठंडा करने के बाद टीन में इसे सेट होने के लिए रखना है। अब इसका प्रीमिक्स कैसे बनाना है, तो यहाँ पर हमने Dessicated Coconut को भून कर ठंडा करना है। उसमें हमें चीनी डालनी है, Milk Powder डालनी है और इलायची की पाउडर डालनी है। ये सारे ingredients को आपको मिक्स करने के बाद एयर टाइट कंटेनर में रखना है। आप उस ingredients को रूम टेम्परेचर पर 3 महीने तक स्टोर करके रख सकते हो। और जब आपको मिठाई बनानी हो, ये कोकोनट की बर्फ़ी बनानी हो, सिर्फ पैन में घी डालिए, दूध डालिए और वो प्रीमिक्स का जो डब्बा आपने बना के रखा है वो डाल दीजिएगा। तो यहाँ पर हमारी ये बर्फ़ी रेडी है। थोड़ा सा ठंडा करके हम सेट होने के लिए रख देंगे। इतनी आसान है Dessicated Coconut की बर्फ़ी बनाना।
आप में से बहुत सारे लोगों को Dessicated Coconut कैसे बनाते हैं मालूम नहीं होगा। तो Dessicated Coconut का सारा जो milk होता है उसे निकाल लेते हैं, फिर इसे ड्राई करते हैं। तो उसी कारण इसमें थोड़ा सा टेस्ट अलग लगता है और उतनी जूसी नहीं लगती जैसे कि हमारे फ्रेश नारियल की या फिर सूखे हुए नारियल की लगती है। लेकिन अगर आपको नारियल की InstantBurfi खानी हो तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक्स। इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपीज़ के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।